हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको देने जा रही हूँ किचन के दो बहुत इंपॉर्टेंट tips. सबसे पहला टिप है कि हमें सर्दियों में दूध दही कैसे जमाना है। तो यहाँ पर मैंने दूध लिया है, ये ल्यूक वार्म है, इसको हम टच कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत हल्का गर्म नहीं है, मीडियम गर्म करना है। और उसको हम डालेंगे एक ऐसे बर्तन में जो कि कैशरोल है। जी हाँ, कैशरोल यानी कि हॉट केस टाइप का बर्तन जिसमें कि आप रोटी या सब्ज़ी रखते हैं बनाने के बाद और उसमें वो गर्म रहती है काफ़ी देर तक। तो ये सबसे पहली टिप है दही जमाने के लिए। इसका ढक्कन भी जो है वो हीट को बाहर ट्रैप नहीं होने देता है, तो ये गर्म रहेगा उसमें। दूसरा है कि जो हमने दही का जाम लिया है वो खट्टा होना चाहिए, उसको डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करना है। दही जो है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ठंडा या फ्रिज से निकला हुआ नहीं होना चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक तेज़ हरी मिर्च जो खूब स्पाइसी हो और उसकी डंडी ऊपर से लगी हुई होनी चाहिए। साबुत हरी मिर्च हम इसमें डाल देंगे और इसे ढक्कन को हम करेंगे बंद और जो हीट है वो अंदर ट्रैप रहेगी, बैक्टीरिया अपना काम करेंगे रात को और मॉर्निंग में हमें एक बहुत अच्छा सा जमा हुआ दही मिलेगा। सो लेट्स सी कि मॉर्निंग में क्या होता है। तो ये देखिए, सुबह मैंने छः बजे करीब इसको देखा है और ये दही परफेक्टली सेट हो गया है। तो अब आप इंजॉय कीजिए और सर्दियों में बढ़िया से दही जमाइए और जो भी डिश बनानी है बना लीजिए। तो अब हम चलते हैं अपने सेकंड हैक की तरफ। किचन की टिप है, इसको हम, इसमें हम देखेंगे कि egg white और egg yolk को कैसे सेपरेट करना है। तो अब ये उप्स सॉरी, ये तो ब्लूपर हो गया, कोई बात नहीं, हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे। ये आप सेटअप देखिए मेरा, एक बर्तन के ऊपर मैंने कड़छी रखी है जिससे हम पकौड़े तलते हैं। इस पर आप एग को फोड़ दीजिए और फिर जो egg white है वो धीरे धीरे उसमें जो बीच में होल्स हैं वहाँ से सीप होके चला जाएगा। थोड़ा सा आप स्पून से egg whites को धीरे धीरे हिला सकते हैं तो भी वो आसानी से नीचे चला जाएगा और egg yolk परफेक्टली आपके पास सेपरेट हो जाएगा। तो इस तरह से egg yolk को हम सेपरेट कर सकते हैं। जो भी केक या डिशेस में आपको egg yolk अलग से सेपरेट करना है तो इस तरह से आप उसे कीजिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज की ये दो tips इतनी ही हैं और आगे भी बाकी tips लेकर के आऊँगी। और मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। Thank you.